हेलो नमस्कार, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात दोस्तों, MPS Motivators में आप लोगों का स्वागत है। तो आज एक टॉपिक लेकर के आए हैं, विशेषण। तो विशेषण के बारे में पढ़ेंगे, विशेषण क्या होता है, विशेषण किसे कहते हैं और विशेषण कितने प्रकार के होते हैं, उसके प्रकार के डिफिनीशन के साथ हम लोग पढ़ेंगे और समझेंगे विशेषण क्या होता है और विशेषण का प्रकार क्या होता है। तो दोस्तों कोई भी सेंटेंस दिया रहता है विशेषण टाइप का, हम लोग को पता नहीं चलता है कौन सा विशेषण है। तो दोस्तों इसी के बारे में समझते हैं कौन विशेषण क्या होता है और कैसे हम लोग पहचानेंगे कौन विशेषण क्या है। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों लिखे हैं, जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताए उसे विशेषण कहते हैं। तो दोस्तों एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। जैसे दोस्तों पहला एग्जाम्पल ये है, काली गाय। कहने का मतलब है गाय कैसा है, तो गाय काली है। तो दोस्तों ये क्या हुआ, विशेषता बतला रहा है कि गाय कैसी है, तो गाय काली है। एक और एग्जाम्पल लेते हैं। तो दोस्तों अंधेरी रात, कहने का मतलब है कि रात कैसा है, तो रात अंधेरी है। तो दोस्तों विशेषता क्या बता रहा है, अंधेरी। रात कैसी है, तो रात अंधेरी है। तो दोस्तों पढ़ते हैं विशेषण कितने प्रकार के होते हैं, विशेषण समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों विशेषण कितने प्रकार के होते हैं, तो विशेषण चार प्रकार के होते हैं। तो दोस्तों प्रकार देखते हैं कौन कौन सा प्रकार है। तो दोस्तों विशेषण कितने प्रकार के होते हैं, चार। पहला क्या है, गुणवाचक विशेषण, और दूसरा क्या है, परिमाणवाचक, और नेक्स्ट क्या है, संख्यावाचक और सर्वनामी। तो दोस्तों विशेषण का प्रकार समझ है कि विशेषण कितने प्रकार के होते हैं और इसके प्रकार का डिफिनीशन समझते हैं। तो दोस्तों गुणवाचक विशेषण समझते हैं कि गुणवाचक विशेषण क्या होता है। तो दोस्तों डिफिनीशन लिखे हैं, जिससे किसी संज्ञा में गुण, रंग, आकार, अवस्था इत्यादि का बोध हो उसे गुणवाचक विशेषण कहते हैं। तो दोस्तों एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। जैसे तो दोस्तों पहला एग्जाम्पल लिए हैं, वह एक अच्छा आदमी है। तो वह आदमी कैसा है, वह आदमी अच्छा है। तो इसमें किसका बोध हो रहा है, गुण का बोध हो रहा है। तो इसी प्रकार एक और एग्जाम्पल समझते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट एग्जाम्पल लिए हैं, उसका चेहरा गोल है। तो दोस्तों इसमें किसका बोध हो रहा है, आकार का बोध हो रहा है। उसका चेहरा कैसा है, तो उसका चेहरा गोल है। तो दोस्तों गुणवाचक विशेषण समझ में आ गया होगा। इसी प्रकार नेक्स्ट है हम लोग का परिमाणवाचक विशेषण। तो दोस्तों परिमाणवाचक विशेषण समझते हैं, परिमाणवाचक विशेषण क्या होता है और इसका एग्जाम्पल कैसा होता है। तो दोस्तों परिमाणवाचक विशेषण में लिखे हैं, जिससे किसी वस्तु की नाप या तौल का बोध हो उसे परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। तो दोस्तों एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। जैसे तो दोस्तों पहला एग्जाम्पल लिखे हैं, थोड़ा दूध दो। तो दोस्तों दूध लेने का बात हो रहा है या किसी को नाप के या तौल कर देते हैं दूध, तो थोड़ा दूध दो। इसी प्रकार एक और एग्जाम्पल लेते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट एग्जाम्पल है और घी लाओ। तो दोस्तों घी भी क्या किसी को नाप कर ही देते हैं। तो दोस्तों यही क्या था हमारा परिमाणवाचक विशेषण। तो दोस्तों परिमाणवाचक विशेषण समझ में आ गया होगा। इसी प्रकार नेक्स्ट है हम लोग का संख्यावाचक विशेषण। तो दोस्तों संख्यावाचक विशेषण समझते हैं कि संख्यावाचक विशेषण क्या होता है, एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। तो दोस्तों संख्यावाचक विशेषण का डिफिनीशन लिखे हैं, जिससे किसी व्यक्ति या वस्तु की संख्या का बोध हो उसे संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। जैसे किसी को गिना जा सके तो उसी को क्या कहेंगे, संख्यावाचक विशेषण। तो दोस्तों एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। जैसे तो दोस्तों पहला एग्जाम्पल लिए हैं चार रुपए दो, यानी क्या इसमें संख्या का बोध हो रहा है, चार रुपए दो। एक और एग्जाम्पल लेते हैं जैसे, तो दोस्तों एक और एग्जाम्पल लिए है महीने के तीस दिन होते हैं। तो दोस्तों इसमें भी क्या संख्या का बोध हो रहा है, महीने के तीस दिन होते हैं। तो दोस्तों संख्यावाचक विशेषण समझ में आ गया होगा। इसी प्रकार नेक्स्ट है हम लोग का सर्वनामिक विशेषण। तो दोस्तों सर्वनामिक विशेषण में देखते हैं कि सर्वनामिक विशेषण क्या होता है और सर्वनामिक विशेषण का एग्जाम्पल कैसा होता है। तो दोस्तों सर्वनामिक विशेषण में लिखे हैं किसी संज्ञा के पहले आने वाले सर्वनाम को सर्वनामिक विशेषण कहते हैं। तो दोस्तों एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। जैसे तो दोस्तों कौन विद्यार्थी अच्छा है, विद्यार्थी क्या है इसमें, विद्यार्थी संज्ञा है, और कौन क्या है, कौन सर्वनाम है। तो दोस्तों यही, और डिफिनीशन क्या था हम लोग का, किस, किसी संज्ञा के पहले आने वाले सर्वनाम को सर्वनामिक विशेषण कहते हैं। तो दोस्तों संज्ञा क्या है हमारा, विद्यार्थी, और कौन क्या है, ये सर्वनाम है। तो यही क्या हुआ, सर्वनामिक विशेषण। एक और एग्जाम्पल लेते हैं जैसे, तो दोस्तों नेक्स्ट एग्जाम्पल है कोई पुस्तक दे दो। तो क्या हुआ, पुस्तक क्या है, पुस्तक संज्ञा है, और कोई क्या है, कोई सर्वनाम है। दोस्तों यही था आज का टॉपिक विशेषण। कैसा लगा विशेषण दोस्तों कमेंट में जरूर बताएं। अगर टॉपिक अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि नए वीडियो आप तक पहुंचता रहे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद।